आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel gm study में। आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं jac board के कक्षा एक से लेकर बारहवीं तक के सभी स्टूडेंट के लिए प्री-बोर्ड एग्जाम 2023 और अर्धवार्षिक परीक्षा 2023, इसके लिए जेसीईआरटी द्वारा नोटिस जारी कर दिया गया है। इसी महीने होगी ये परीक्षा। तो चलिए जानते हैं आगे अपडेट में कि किस प्रकार आपकी परीक्षा होगी, कितने बजे से कितने बजे तक आपका एग्जाम होगा और कहाँ से क्वेश्चन पेपर आएंगे। ये सारे डिटेल इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, तो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो जमशेदपुर प्रमुख संवाददाता यानी जमशेदपुर की तरफ से ये अपडेट दिया गया है। सरकारी स्कूलों में कक्षा एक से लेकर सातवीं तक की अर्धवार्षिक परीक्षा इसी माह आयोजित की जाएगी। इसके लिए परीक्षा कार्यक्रम झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद यानी जेसीईआरटी की ओर से बुधवार को जारी कर दिया गया है। यानी बुधवार को ही नोटिस जारी कर दिया है कि कक्षा एक से लेकर सातवीं तक का अर्धवार्षिक परीक्षा यानी छमाही परीक्षा एग्जाम लिया जाएगा। परिषद की निर्देश किरण कुमारी पासी की ओर से इसके लिए पत्र जारी कर जानकारी दी गई है। परीक्षा 22 दिसंबर से लेकर 24 दिसंबर तक आयोजित की जाएगी। यानी अर्धवार्षिक परीक्षा एक से लेकर सातवीं क्लास के स्टूडेंट के लिए एग्जाम होने वाला है, उसके लिए परीक्षा 22 दिसंबर से लेकर 24 दिसंबर तक आयोजित किया गया है। इसके लिए स्कूलों को आवश्यक तैयारी करने का निर्देश भी दिया गया है। देश के मुताबिक यह परीक्षा सभी सरकारी स्कूलों, गैर सरकारी सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक प्रारंभिक विद्यालयों में भी आयोजित की जाएगी। कक्षा एक से लेकर दो तक के लिए सभी परीक्षा मौखिक होगी, यानी एक से लेकर दूसरी कक्षा तक जो भी एग्जाम होगा वो लिखने वाला एग्जाम नहीं होगा, उससे सिर्फ बोलकर क्वेश्चन पूछा जाएगा और उससे आंसर पूछा जाएगा। तथा तीन से सातवीं तक के लिए प्रश्न वस्तुनिष्ठ होंगे तथा तीन से सातवीं तक के लिए वस्तुनिष्ठ, लघु उत्तरीय तथा दीर्घ उत्तरीय के प्रकार होंगे। यानी तीन से लेकर सातवीं कक्षा के स्टूडेंट के लिए MCQ क्वेश्चन रहेंगे, साथ ही साथ दो मार्क्स के भी क्वेश्चन रहेंगे और पाँच मार्क्स के भी क्वेश्चन रहेंगे। परीक्षा प्रश्न पत्र सह उत्तर पुस्तिका माध्यम से ले जाएगी, यानी परीक्षा पत्र उत्तर पुस्तिका के माध्यम से ली जाएगी। पहली पाली की परीक्षा साढ़े नौ बजे से शुरू होगी जो साढ़े ग्यारह बजे तक होगी, यानी साढ़े नौ से साढ़े ग्यारह बजे तक आपका परीक्षा पहला पाली वाला यानी पहला सिटिंग वाला परीक्षा होगा। वहीं दूसरी पाली परीक्षा बारह बजे से दो बजे तक होगी, यानी सेकंड सिटिंग बारह से लेकर दो बजे तक, दो दो घंटा का आपका एग्जाम होगा। कक्षा तीन से सातवीं तक के लिए प्रत्येक विषय के लिए साठ साठ अंक के निर्धारित किए गए हैं प्रश्न, यानी आपका जो एग्जाम होगा वो साठ साठ नंबर के प्रश्न रहेंगे आपके क्वेश्चन पेपर पर। चलिए यहाँ पर देखते हैं आगे अपडेट क्या दिया हुआ है। मूल्यांकन कार्य दो जनवरी से लेकर सात जनवरी तक दो हज़ार तेईस तक किया जाएगा, यानी आप लोग का जो कॉपी चेकिंग वाला कार्य होगा वो दो जनवरी से लेकर सात जनवरी तक किया जाएगा। उसके बाद फिर आपका रिजल्ट फिर मिलेगा। ये तो हो गया पहली क्लास से लेकर सातवीं क्लास तक के विद्यार्थियों का अर्धवार्षिक एग्जाम होने वाला है। आगे हम लोग अपडेट देखेंगे कि कक्षा आठवीं से लेकर बारहवीं तक के स्टूडेंट के लिए प्री-बोर्ड का एग्जाम का जो शेड्यूल है वो इसी मंथ आने वाला है। तो यहाँ पर देखते हैं अपडेट में क्या दिया हुआ है, मैं आपको फेक न्यूज़ नहीं बताऊंगा, तर्क के साथ यहाँ पर बताता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देखिए क्या आपका अपडेट दिया हुआ है। ग्यारहवीं और बारहवीं के छात्रों के साथ ही दो हज़ार बाईस के शैक्षणिक सत्र से छात्रों को भी किताब मिलनी थी। स्कूल में नामांकन की प्रक्रिया के बाद प्लस टू स्कूल में ग्यारहवीं के नए सत्र की पढ़ाई भी शुरू कर दी गई है, लेकिन विद्यार्थी छः महीने से बिना किताबों के ही पढ़ाई कर रहे हैं। इतना घटिया दुष्व्यवहार विद्यार्थियों के साथ नहीं करना चाहिए था झारखंड सरकार को, क्योंकि विद्यार्थी ही इस राज्य के भविष्य है और उसके साथ ऐसा खिलवाड़ नहीं करना चाहिए। इसके अलावा पूर्वी सिंहभूम में कुल नौ अपग्रेड स्कूलों में भी इसी सत्र से विद्यार्थियों का नामांकन भी लिया गया है। ग्यारहवीं में तीन सकाय के विद्यार्थी स्कूल के बुक बैंक, दीक्षा पोर्टल और स्मार्ट क्लासेस के माध्यम से पढ़ाई कर रहे हैं। इन स्कूलों में कुछ विषय के शिक्षण भी प्रतिनियुक्त कर दिए गए हैं, लेकिन पढ़ने के लिए विद्यार्थियों के पास किताब ही नहीं है। दिसंबर में ग्यारहवीं के विद्यार्थियों का प्री बोर्ड और फरवरी में बोर्ड परीक्षा होगी। अब यहाँ पर ध्यान से समझिए, दिसंबर में ग्यारहवीं के विद्यार्थियों का प्री बोर्ड होगा, यानी दिसंबर में आपका प्री बोर्ड एग्जाम 100 परसेंट होने वाला है। क्लास एट का भी, क्लास नाइन्थ का भी, क्लास टेंथ का भी याद रखिएगा, और क्लास ट्वेल्थ का भी और अलेवंथ का भी। यहाँ पर आपको इस अपडेट के माध्यम से आपको रूबरू करवा रहे हैं कि आप लोग का प्री बोर्ड एग्जाम दिसंबर में ही होगा और वो हंड्रेड परसेंट होगा, ठीक है। और ये प्री बोर्ड एग्जाम होने वाला है। बहुत सारे स्टूडेंट टेंशन में लग जाएंगे कि प्री बोर्ड एग्जाम होगा तो हम लोग एग्जाम कैसे देंगे। आपको टेंशन नहीं लेना है, मैंने आपको बार बार बताया कि टेंशन नहीं लेना है। ये प्री बोर्ड एग्जाम होगा, आपके लिए ही बेटर होगा। जैसे ही आप एग्जाम देते हो आपको पता चल जाएगा कि मैं कितना पढ़ रहा हूँ, मैं कितना नहीं पढ़ रहा हूँ। अगर नंबर ख़राब होता है तो उस नंबर को अच्छे से पढ़कर सुधारिएगा, और अगर नंबर कुछ कम आ रहा है तो उसको भी पढ़कर सुधारिएगा, आपके लिए बेटर होगा। ये फाइनल एग्जाम नहीं है, ये प्री बोर्ड है, ठीक है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और जो भी नए व्यूअर है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, जय झारखंड।